हम अंजनी सुत बजरंग वली की कथा सुनाते हैं कथा सुनाते हैं। बाई भरत समान जिन्हे स्रीराम बुलाते हैं। हम कथा सुनाते हैं। गौतम रिसी ने शाप दिया था माता अंजनी को कहने लगे कि तुम कुमारी ही माता बन जाओ बोली अंजनीर इस वरिये मैं होने ना दूँगी अपने आपको एक गुफा में मैं बंद कर लूँगी किसी पुरुस को देखू ना मैं ये होगा कैसे जाएगा ये शाप तुम्हारा बिर था ही ऐसे अपने आपको एक गुफा में उसने बंद किया छोटा साइक छित्र था बस जिसमें आए हवा हुआ है क्या फिर इससे आगे तुम्हें बताते हैं पावन कथा सुनाते हैं बाई भरत समान जिन्हें स्रीराम बुलाते हैं हम कता सुनाते हैं हे राम भक्त हनुमार तुम तो हो बड़ बल्यवार ते राम भक्त हनुमार तुम तो हो बड़ बल्यवार मोहन रूप जो विष्णो जी ने भोले को दिखलाया काम भेग फिर भोले जी को रूप देख चड़ आया काम भेग अब भोले जी से रोका ना जाए प्रम्हा जी ने फिर बत लाया उनको एक उपाए गुफा अंजना बैठी जिसको गवतमरिसी का साह कान में उसके डालो बिंदू जाकर गोले आओ काम भेग ये आपका तो यू व्यर्त न जाएगा काउतमरिसी का साप भी भोले सच हो जाएगा गुफा द्वार पर जाकर भोले अलख जगाते हैं पावन कथा सुनाते हैं भाई भरत समान जिन्हें स्रीराम बुलाते हैं हम कथा सुनाते हैं हे राम भक्त हनुमान तुम तो हो बड़ बर्वान हे राम भक्त हनुमान तुम तो हो बड़ बर्वान बोले जी की अलख जो अंजना के कान पड़ी पैठी धान लगा कर थी वो सुनकर हुई खड़ी बोली अंजना जोगी मुझे को बाहर ना आना बंग करना है शाप्रसी का मैंने है ठाना कहने लगे भोले हैं देवी हमें लगी है प्याँ पानी पीने से पहले तुम्हें मंत्र देंगे खाँ अपने कान को इस छित्र के पास मिलाओ तुम्ह बिना तच्छिडा किसी का पानी ना पीते हैं हम कान में वो फिर अंजनी मा के वेग पढ़ाते हैं पावन कथा सुनाते हैं भाई भरत समान जिने स्रीराम गुलाते हैं हम कथा सुनाते हैं हे राम भक्ति हनुमात तुम्ह तो हो बड़ बलवात हे राम भक्ति हनुमात तुम्ह तो हो बड़ बलवात पोली अंजनी है जो गी ये क्या है तुमने किया सच ही हो गया शाप आज जो रिसिगाउ तमने दिया कहने लगे कहे अंजनी इसको ना समझो सा ऐसे वैसे ना जोगी हम खुद है भोले ना होगा जो ये बालक वो बड़ बीर कहाएगा कौमार भी भंग तुम्हारा ना हो पाएगा राम भक्त इसे लोग कहेंगे और नाम हनुमा मत समझो ये श्राप है तुमको ये तो है बरदा भोले नात तो फिर कैलास पे लोटे ही जाते हैं पावन कथा सुनाते हैं भाई मरत समान जिन्हें स्री राम बुलाते हैं तम कथा सुनाते हैं हे राम भक्त हनुमान तुम तो हो बड़े बल्यमान हे राम भक्त हनुमान तुम तो हो बड़े बल्यमान पावन के जर्ये कान से होकर ये हैं गर्ब में आये इसलिए तो बजरंगी है पावन पुत्र कहलाए इन्तु गर्ब में पड़ गई इनको बानर की छाया इसलिए तो बानर जैसा रूप इन्होंने बनाया पजपन से ही हुए है ये तो बड़े वीर बल्यमान बोले जी ने जैसा कहा था रखा नाम हनुमान देखके एक दिन आसमान में लटक रहा बलला उड़कर पहुँच गए बजरंगी ऐसा किया कमान समझ के फल वो सूर्य देव को निगल ही जाते है पावन कथा सुनाते है भाई भरत समान जिन्हे स्री राम बुलाते है हम कथा सुनाते है ए राम भक्त्य हनुमान तुम तो हो बड़ बलवान सूर्य देव को जो निगलातो हुआ घोर अंधिकार सारी ही स्रिष्टी में मच गई फिर तो हाहा का सारे देवी देव तभी तो होने लग ब्याकुल हनुमत निगल गए सूरज को समझ के मीठा फल होए कत्रित वो हनुमान के पास में फिर आए बाहर निकालो सूर्य देव को रहे है समझाए जित्डी बालक की तरहाना मान रहे हनुमान क्रोध में भरकर इंडर देव ने बच्च लिया है ता बच्च प्रहार से हनुमान मुर्छित हो जाते हैं पावन कथा सुनाते हैं बाई भरति समान जिन्हे स्री राम बुलाते हैं हम कथा सुनाते हैं हे राम भक्त हनुमान तुम तो हूँ बड़ बर्मान हे राम भक्त हनुमान तुम तो हूँ बड़ बर्मान फिर तो पवन देव ता आये सुत का जानने हाई ये क्या किया है इंद्र देव वो हुए क्रोध सेला छोटे छोटे पालक पे कर दिया वजर प्राहा मेरा भी अब क्रोध देख लो तुम और ये संसा इंद्र देव ने फिर तो दिखाया उनको अपना तो सब हुए व्याकुल पवन देव ने लिया बेग को रो सास भिलेना सबका फिर तो हो गया था दुसरवा प्रम्हा जी फिर पवन देव से बोले हाथ पसाओ हनुमान की वज्ड देह प्रम्हा जी बनाते हैं पावन कथा सुनाते हैं बाई बरति समान जिन्हे स्री राम बुलाते हैं हम कथा सुनाते हैं ही राम भस्ति हनुमान तुम दो हो बड़े बलवान ही राम भस्ति हनुमान तुम दो हो बड़े बलवान अवन देव ने ब्रह्म्हा जी की लिंतिली है मान वज्ड देह का ब्रह्म्हा जी ने दिया उन्हें वर्दान सूरी देव हनुमान के मुख से फिर आए हैं बाहर हुआ उजाला सब देवों ने बोली जै जैकार खेलत खेलत फिर वो एक जंगल में आते हैं रिसी मूख के पुत्र देख उनको डर जाते हैं उचल कूत फिर उन्हें देख कर करने लगे हनुमान रिसी मूख से करी सिकायत फिर बैच्चों ने आओ रिसी मूख के साप से वो बल अपन भुलाते हैं पावन कथा सुनाते हैं बाई भरत समान जिन्हें स्री राम बुलाते हैं हम कथा सुनाते हैं हे राम भक्ति हनुमान तुम तो हूँ बड़ बल्यों हे राम भक्ति हनुमान तुम तो हूँ बड़ बल्यों किस किंधा परवत पर फिर तो हनुमान आए वानर राज सुक्रियूने से ना मेलिया मिलाए राजा दसरत के घर जन में पुर्सों तमस्रीरा खुसी मनाए नगरी सारी हो रहे मंगलगा भोले बाल रूपी दर सनराम के चाहते हैं इसलिए हनुमान को अपने पास बुलाते हैं गोले तुम बानर बन जाओ और मैं बनू मदारी बाल रूपी राम छबी दोनों देखेंगे जारी बन के मदारीय योध्या में वो खेल दिखाते हैं पावन कथा सुनाते हैं भाई भरत समान जिने स्रीराम बुलाते हैं हम कथा सुनाते हैं ही राम भग्त हनुमान तुम तो हो बड़ बलवान ही राम भग्त हनुमान तुम तो हो बड़ बलवान चर्चा छिडी अयोध्या में इक आया अजब मदारी वानर का वो खेल दिखाए देखे नगरी सारी पुरसोतम स्री राम खेल को देखन चाहते हैं राजा दसरत फिर उनको महलों में बुलाते हैं बोले ने फिर बजरंगी संग ऐसा खेल दिखाया बोले राम ये बानर तो है मेरे मन को भाया ये बानर तो मैं रखूंगा बोले है स्री राम माने ना स्री राम तो लेकिन रूठ ही जाते हैं पावन कथा सुनाते हैं बाई भरती समान जिने स्री राम बुलाते हैं हम कथा सुनाते हैं हे राम भक्त्य हनुमार तुम तो हो बड़ बल्वार तस रतने फिर तो है वानर कई मगाए माने ना स्री राम वही तो बानर लेना चाहे अपने मंत्री को राजा ने खोजन है भेजा खोजत खोजत आये मंत्री परवत किस किंधा वानर राज सुक्रिवन आकर उनको सिस जुकाया बुला लिया हनुमान उनके संग में अयोध्य पठाया भक्त और भगवान का फिर तो ऐसा मिलन हुआ फिर बोले स्री राम हम ये लीला रहे दिखाऊ अब तुम जाओ हनुमान हम बनवास को आते हैं पावन कथा सुनाते हैं बाई बरत समान जिन्हे स्री राम बुलाते हैं हम कथा सुनाते हैं हे राम भक्ति हनुमान तुम तो हो बड़ बलवान हे राम भक्ति हनुमान तुम तो हो बड़ बलवान चोदाह वर्स को सिरी राम जब आए हैं वनवास बलिवद करके सुक्रियू से फिर किये मित्रता खाँ सीता मा की खोज में निकली सब वानर सेना लंका जाने के लिए हैं हनुमान को चुना सिरी राम की आग्या लेकर ऐसी भरी उडारी सौयो जन का सागर लंगा और लंकिनी मारी सीता माता को जागर के किया हैं फिर पेडा बाग उजाणा और अच्छेका कर दिया काम तमाओ सोने की लंका गुजला के राख बनाते हैं पावन कथा सुनाते हैं भाई भरत समान जिने स्री राम बुलाते हैं हम कथा सुनाते हैं हे राम भरत्य हनुमा तुम तो हो बड़े बर्वान हे राम भरत्य हनुमा तुम तो हो बड़े बर्वान बना किसे तू फिर कर दी है लंका नगर चढ़ाई जटे रहे स्री राम के संग में जब भी मुसीबत आई अपनी गदा से जाने कितने दानों मारे हैं सिरी राम के बोल रहे मुख से जैकारे हैं लखन लाले और मेगनात में युद्ध हुआ भारी मेगनात ने जब लक्षमन को सत्ती थी मारी सुर्योद ऐसे पहले जाकर संजीवन लाएं भरत समान राम प्रभु ने भाई बत लाएं राम प्रभु तुमें कुस हो करके गले लगाते हैं पावन कता सुनाते हैं भाई भरत समान जने स्री राम बुलाते हैं हम कता सुनाते हैं ही राम भरत हनुआ तुम तो हो बड़ बल्यान तुम तो हो बड़ बल्यान लंका विजय कर लोट सभी जब योध्या आते है सिरी राम ने सबको ही उपहार भी बाटे है मोती की माला हिस्से में आपके आई है तोड़ी मोती माला दा तो दले चबाई है लंका पती विभी सन ने फिर कह दी ऐसी बाट तोड़ी मोती माला आखिर है बानर की जाग इतने कीमती मोती तुमने क्यों विखराए है क्या हिरते में तेरे भी सियाराम समाए है फाड के सीना सियाराम का दरस कराते है पावन कथा सुनाते है पाई भरत समान जिने सियाराम बुलाते हैं हम कथा सुनाते हैं हे राम भरते हनुमान तुम तो हो बड़ बलवान वीरों के है वीरे ये अपने महभीर हनुमान राम भक्त है बड़े निराले गुड़े और पलकी खाई स्री राम की आज्या चासद पालन है करते भूत पेते और दुर्जन दुष्ट भिनाम से ही डरते हे बजरंग बली रखना हम पे किरपा की छाया डीयस पालन सुमर सारता तेरा ही गुन गाया हंस राजरे लहन ने बनाया चोनोटिक चैनल सुनेगा जो भी इस गाथा को होंगे काम सफन वोजी सुरेस सिलाखों भक्त भिसीस जुकाते हैं पावन कथा सुनाते हैं भाई भरत समान जिने स्री राम बुलाते हैं हम कथा सुनाते हैं ही राम भक्त्य हनुमान तुम तो हु बड़ बर्वान ही राम भक्त्य हनुमा तुम दो हो बड़े बर्या